So all right Sandeep, welcome to Spa Business Mastery and thank you for being on time.
Yeah, thank you. नहीं, मुझे always I have to be in time because हमें स्कूल में भी हमें time पे ही पहुंचना है।
Absolutely, बिल्कुल।
<laughs> तो I have to follow the time.
और अब यहाँ Okay, तो अभी मेरा एक पहला सवाल आपसे ये है कि सबसे पहले थोड़ा सा आप अपने बारे में बताएं ताकि हमारी ऑडियंस को पता चले कि आप कौन से फील्ड से हैं, कहाँ से हैं, क्या करते हैं, पास्ट एक्सपीरियंस क्या है। तो you have good time.
Yeah, okay. So myself first, my name is Sandeep Khot. Okay, I am a physical education teacher. Since from 2003 I am working in Mulund school. Okay, मैं फिजिकल टीचर हूँ और 2003 से वहाँ पे एज अ फिजिकल टीचर काम कर रहा हूँ। ओके, एंड ये जो मुझे ऐसे लगा कि आज ये स्पा जो थेरेपी, या मैं इसे स्पा थेरेपी या थेरेपी नहीं सिर्फ बोलूँगा, ये फॉर एग्जांपल सबकी ज़रूरत है, नीड है, क्योंकि आज बेसिकली हम लोग काम कर रहे हैं, घर पे काम कर रहे हैं, ऑफिस में काम कर रहे हैं, तो very much we have to face the psychology issues also we have to face. तो इसके लिए सब दूर करने के लिए थेरेपी हमें वेरी इंपॉर्टेंट है। So that's why I think, हाँ, मैंने सोचा थोड़ा ज्वाइन करूँ मैं भी, and I have to upgrade myself कि मुझे थोड़ा नॉलेज भी थोड़ा मुझे अपग्रेड करना है।
चलिए,
Yes sir.
Okay, तो चलिए, ये तो आपने बता दिया कि स्पा थेरेपी को लेकर अवेयरनेस है या जरूरत है लोगों की, और लेकिन आप किस माइंडसेट के साथ आपने सोचा कि यार मुझे स्पा थेरेपी में जाना है?
Yes, correct. That good question sir. I have to face the problem with students. Okay, I am being a sports teacher, मुझे उनको एज अ स्पोर्ट्स टीचर नहीं देखना है, सिर्फ caring to themself also, because जब भी हम लोग स्पोर्ट्स में लेके जाते तो they have face many major injuries. Okay, तो वो इंजरीज को क्योर करने के लिए अब मैंने जब भी आपका कोर्स देखा तो मुझे बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स थे वो दिखाई दिए और उसके लिए सॉल्यूशन भी दिखाई दिया as a in the spa therapy. Okay, जो आपके जो थे छः I think अपने जो थेरेपी है, aroma, okay, then Ayurveda, acupressure, Swedish, then जो छः के छः मैंने पूरा चेक किए, तो उसमें मुझे सोचा कि इस थेरेपी से मैं उनके प्रॉब्लम सॉल्व कर सकूं, इसलिए ये सर मैंने इसमें हाँ या
ओके, पर I think आप वही पर्सन हैं जिनके हाथ का कुछ इशू है, right? Am I right?
Correct. In 2015 I faced the major accident. Okay, I lost my left hand. और मैंने सर को मतलब आपको यही पूछा कि if you are allowing to me to join course तो I have no problem. आप अगर मुझे ये करें तो सर ने मुझे मतलब आपने बहुत अच्छी तरह से मुझे परखा, देखा, जाना, समझ के मुझे ज्वाइन करने दिया और मैं भी उसी सर के हेल्प से मैंने आगे बढ़ के ये ऑनलाइन कोर्स कंप्लीट करने का सोचा।
ओके, तो आपने पूरा कोर्स अभी देख लिया है?
या यस।
ओके, तो आपका एकदम से एकदम फर्स्ट, मतलब बिना दिमाग को लगाए, बिना सोचे क्या फीडबैक है?
नहीं, मुझे अगर मैं फर्स्ट इंप्रेशन it is यही कि यहाँ पे पहले तो देखा मैंने आपका जो कोर्स है very clear, okay, and deeply knowledgeable है, क्योंकि ये कोई भी जैसे मेरा एक हाथ का प्रॉब्लम इशू होने के बाद भी अगर मैं कर सकता हूँ तो जिसके दो हाथ है तो वो क्यों नहीं कर सकते हैं।
First impression. राइट,
क्योंकि I trial या एट होम मैं मेरे घर पे भी मैंने खुद के ऊपर भी थोड़ा आजमाया है मुझे। ओके, या जो मेरे मिसेस है उनके ऊपर भी मैंने थोड़ा सा प्रैक्टिकल ये किया है।
okay,
ओके, तो मुझे लगा कि कॉन्फिडेंस उसमें से और बढ़ा कि अगर मैं कर सकता तो बाकी भी कर सकते, क्योंकि आपके जो वीडियोस थे ऑनलाइन वीडियोस वो काफ़ी बेहतर है और उससे भी बहुत सारे लोगों को ये सीख मिल सकती कि हम भी ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करके भी हम लोग अच्छी थेरेपी प्रैक्टिकली जा सकते हैं उसमें से।
एब्सोल्युटली. और ये बहुत ही इंस्पिरेशनल है आपकी जो बातें हैं, क्योंकि लोकेश ने अभी ज्वाइन किया है, तो लोकेश को भी मैं बताना चाहूंगा कि जो संदीप है उनका एक हाथ नहीं है, उसके बावजूद भी वो स्पा थेरेपी में इनरोल हुए हैं और उतने ज्यादा मोटिवेटेड हैं कि एक नेक्स्ट लेवल पे अपनी लाइफ को ले जाना चाहते हैं। तो big round of applause for you. Yes everyone, yes.
Thank you, thank you, thank you sir, thank you very much.
So I will come back to you again, and in the meantime Lokesh, please tell us something about you.
Sir मैंने कंप्लीट कर रही है ऑनलाइन कोर्स और I am ready to.
चलिए एक थोड़ा सा ना System मैं थोड़ा सा इंटरप्ट करता हूँ। एक सिस्टम है, और संदीप आप मुझसे पूछ भी रहे थे कि आपने ट्रेनिंग लिया है तो क्या ट्रेनिंग लिया है, तो उस सिस्टम को ही मैं यहाँ पर इंप्लीमेंट करता हूँ।
Okay
तो हमारा रूल क्या है कि जब भी मैं किसी को बोलने के लिए बोलूंगा तो वहां पे रूल ये होने वाला है, we will clap 3 times, 1,
Okay, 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 correct.
hold on, hold on, 1 2 3, and we will give power whoosh.
Power hush.
We are giving that power to the person कि now you can speak.
Okay, okay, okay.
Okay, got it Lokesh, got it?
okay sir,
Alright, so चलिए शुरू करते हैं। तो लोकेश, मेरा सवाल तो आपको पता ही है कि मेरा सवाल आपसे यही है कि आपके थोड़ा सा अपने बारे में बताएं, बैकग्राउंड बताएं, कहाँ से हैं, क्या करते हैं, और अभी हम आपको पावर वुश देंगे। तो alright, so let's begin. 1 2 3 and whoosh.
1 3 hush.
thank you sir, thank you.
<laughs>
Yes please.
Sir मैं इवेंट मैनेजमेंट करता था, बट lockdown की वजह से तो मेरा जो मतलब थोड़ा बंद बंद सा ही हो गया, तो अभी अपकमिंग हो रहा है धीरे धीरे।
Okay, हम्म हम्म
तो मैंने इसलिए एक सेकंड इनकम, और मुझे काफ़ी इंटरेस्ट भी था स्पा थेरेपी में, तो इसलिए मैंने ज्वाइन किया।
हम्म
और अच्छा खासा मतलब मैंने कंप्लीट अभी 100% कर रही है कोर्स, और अभी मैं रेडी हूँ प्रैक्टिकल के लिए आने के लिए।
हम्म यस। और आप कहाँ से हैं लोकेश?
सर बेसिकली मैं वर्किंग में पुणे में ही करता हूँ, बट अभी मैं होम टाउन आ चुका हूँ, जलगांव।
हाँ, ओके, ऑल राइट। और अगेन मेरा सेम सवाल आपसे भी है कि आपका फर्स्ट हैंड फीडबैक क्या है जब आपने ऑनलाइन के इस कोर्स को देखा?
सर मैंने काफ़ी अच्छे से लर्न किया, मुझे डिफेक्ट मतलब ज़्यादा मैं कंफ्यूज नहीं हुआ, काफ़ी स्टेप वाइज आपने बताया, और पहले जो थ्योरी बाद में प्रैक्टिकल, then वैसा ही सेम मैंने मेरे फ्रेंड्स एंड फैमिली पे अप्लाई किया, तो काफ़ी उन्हें भी काफ़ी अच्छा लगा और एक काफ़ी अच्छा पॉजिटिव फीडबैक था उनका भी। और उन्होंने मतलब ऐसा बोला कि ऑनलाइन पे ही आपने इतना लर्न कर लिया है तो प्रैक्टिकल में तो आप सुपर फाइन हो जाएगा आपका हाथ, ऐसा उन्होंने बोला है।
Absolutely, absolutely. So let's give a big round of applause to Lokesh and congratulations Lokesh.
Thank you sir.
Yes, and thank you for the feedback. और अब मेरा एक अगला सवाल ये है कि आप दोनों ने ही ऑनलाइन कोर्स देखा है और ऑनलाइन कोर्स देखने के बाद I think आप दोनों ही जन ये अंदाजा लगा सकते हैं खुद से कि यार मुझे प्रैक्टिकल में जाना है तो मुझे किस चीज पर फोकस करना है, करेक्ट? और उसमें आप ये भी अंदाजा लगा सकते हैं कि मुझे कितना टाइम लग सकता है। क्या ये अंदाजा आप लगा पाए? रफली एक अंदाजा।
सर मोस्टली स्वीडिश और डीप टिश्यू तो मेरा मतलब 60 to 80% मैंने कवर कर लिया है। तो प्रैक्टिकल में थोड़ा ही फिनिशिंग, जो फिनिशिंग मूव्स होती है वो मतलब वो चाहिए बस लास्ट का।
ओके, absolutely राइट. एंड संदीप आपका?
यस, मेरा सर अगर प्रॉब्लम को देखा जाए, मतलब मैं तो देख नहीं रहा हूँ, लेकिन मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि I can suppose to take more, मतलब जैसे मुझे एक हाथ से करना है तो मुझे थोड़ा समय लग सकता है,
एग्जैक्टली, करेक्ट करेक्ट।
और वो मैं ट्रिक में मैंने थोड़ा अप्लाई किया है कैसे how to suppose जो दो हाथ से करते हो, I can suppose my finger use the finger, जो आपके स्ट्रोक्स है, ओके, जो भी आपने सिखाए हुए ऑनलाइन में स्ट्रोक्स है, उसका मैं वन हैंड से कैसे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ पेशेंट के, वो मैंने थोड़ा प्रैक्टिकली मतलब घर पे प्रैक्टिस किया है, तो थोड़ा मुझे समय जा सकता है।
हाँ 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 हाँ, ऑल राइट,
मतलब सपोज अगर 45, जैसे आपने सेशन का भी टाइमिंग बाइफर्केशन किया 5 मिनट्स 11 मिनट्स और 20 मिनट्स, मतलब दोनों को एक एक हाफ पोर्शन जो भी है बैक एंड फ्रंट का।
ओके,
ओके, तो उसके लिए थोड़ा मुझे थोड़ा एडवांस होना चाहिए, मतलब एडवांस होना पड़ेगा वो प्रैक्टिस।
Absolutely correct, correct, absolutely.
या
But timing की तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। देखिए, एज लॉन्ग एज हमारा डायरेक्शन सही है ना, तो I think speed उतना मैटर नहीं करता है।
कर yes
स्पीड स्लो हो सकती है, फास्ट हो सकती है, सुपर फास्ट हो सकती है, बट हमें ये बात पता है क्योंकि हमारा डायरेक्शन सही है तो हम देर सवेर उस मोमेंट पे पहुंच ही जाएंगे,
yes yes sir, sure sure,
right. और वही इंपॉर्टेंट है। कई बार लोग सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं कि मेहनत तो बहुत ज्यादा करते हैं, लेकिन शायद वो उल्टी डायरेक्शन में भाग रहे होते हैं।
correct correct correct
but यहाँ पर हम एक सीधे डायरेक्शन में है और जहाँ पे हमारी स्पीड मैटर नहीं करेगी, बट हमारा डायरेक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
correct sir,
absolutely. चलिए, let's give a good round of applause to all of you once again.
Thank you so much sir.
Yes, keep high energy, keep high energy.
yes.
All right, तो अब मेरा एक सवाल और है कि कोर्स देखने से पहले और कोर्स देखने के बाद, नंबर 1 कि आपको रफली कितना टाइम लगा संदीप, ड्यूरेशन?
मैंने टाइम ड्यूरेशन ईच डे मैं सर पहले तो 10-10% मैंने कंप्लीट किया है। इसका मतलब मैंने या फिर मैंने मॉर्निंग में और आफ्टरनून में जैसे आया है हॉलीडे तो मैंने थोड़ा ज़्यादा समय बिता के मैंने 6 डेज में ये ऑनलाइन कोर्स कंप्लीट किया, क्योंकि मैंने डबल या <clears throat> yes yes yes
ओके, अच्छा, 6 डेज में आपने कंप्लीट किया है और 6 डेज में कितना टाइम आपने डेली दिया?
डेली मैंने 2 to 3 hours दिए हैं, क्योंकि मैं सेशन डबल डबल मैं रिवाइज करता था और मैं practical भी हाँ उस पर जाता था sir.
All right, okay, so within 6 days how is your feeling, what is the change in feeling?
First of all feeling तो ऐसे था कि I can do, मैं कर सकता हूँ, क्योंकि थ्रू the जो आपके क्लियर वीडियोस थे, ओके, वो परफेक्शन गाइडलाइन के थ्रू मैं कर सकता हूँ, ये मेरा पहला फीलिंग था। जो मेरा निगेटिविटी था वो निकल गया था फर्स्ट डे ही। इन जो स्वीडिश का पहले आपने ऑब्जेक्टिव, पहले सबके ऑब्जेक्टिव जो आपने किए, तो उस ऑब्जेक्टिव से मैं पहले प्रैक्टिकली पे गया कि ये मैं कर सकता हूँ।
Exactly right, true true. So you are right here, because अगर हमें ऑब्जेक्टिव क्लियर है तो प्रोसेस अपने आप अपने अलाइनमेंट में आ जाता है।
Correct, right right right.
Absolutely, so good feedback. Definitely it is like something new angle that you have given to the things. And Lokesh K, अगर आप अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं तो I would like to ask you also. Lokesh K, because there are two Lokesh, one is Lokesh Patil and another one is Lokesh K. तो लोकेश के आप अनम्यूट कर पाएंगे? आपका आवाज नहीं आ रहा, आपको अनम्यूट करना पड़ेगा।
Let me send you the request. Yes, आपको अनम्यूट करना पड़ेगा। चलिए, जब तक वो अनम्यूट नहीं कर पाते हैं तो लोकेश पाटिल आपसे बात करते हैं। तो लोकेश, आपको कितना टाइम लगा कोर्स को कंप्लीट करने में?
सर मैंने पूरा टोटल 1 मंथ लिया है।
ओके।
क्योंकि मैंने पहले स्वीडिश का जैसे मैंने पूरा समझ में आया तो मैंने प्रैक्टिस किया। अभी तक मैंने टोटल 28 प्रैक्टिस कर चुका हूँ स्वीडिश के।
28।
Yes sir, family and friends में तो मेरा फ्रेंड सर्कल काफ़ी ज़्यादा खुश है मेरे से और काफ़ी अच्छा फीडबैक दे रहे।
Wow wow, this is really good one.
तो मतलब काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था सर। मतलब अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ है करियर, उससे ही इतने विशेष मिल रही है, तो काफ़ी मतलब बिगिनिंग काफ़ी अच्छी हो रही है सर।
ओके, तो आप पर डे कितना टाइम दे रहे थे?
सर मैं पर डे 1 our दे रहा था और थोड़ा प्रैक्टिस प्लस रिसर्च और मेरा थोड़ा वर्क शेड्यूल भी था, थोड़ा इवेंट सीजन था तो इसीलिए थोड़ा टाइम ज़्यादा लगा।
That is okay.
But जो प्रैक्टिकल वगैरह था वो मैं अप्लाई करता था, पहले समझ में आने के बाद में ही आगे बढ़ता था।
एग्जैक्टली.
तो अपना स्वीडिश और डीप टिश्यू का तो प्रैक्टिकल मैंने कर लिया है टोटल 28 में। बट लैम्फेटिक आयुर्वेदिक वगैरह उनका प्रैक्टिकल अभी किया नहीं मैंने अभी।
किया नहीं है। All right, that is absolutely fine. और आपका फीलिंग क्या है within a month, how is your feeling?
Sir काफी मतलब सेटिस्फेक्शन, अभी तक तो अर्निंग भी नहीं स्टार्ट हुआ, बट जो फीडबैक मिल रहा है सर ऑसम, काफी ज्यादा ऑसम। मतलब ऐसा लग रहा है कि अगर मतलब एक प्रोफेशन रिस्पेक्ट जो मिल रही है ना सर, एकदम मतलब उसको मैं बोल नहीं सकता हूँ। एक जो थेरेपी डॉक्टर लेवल की रिस्पेक्ट मिल रही है sir friends and family में।
Exactly, right right, बस
अभी तक तो कुछ किया भी नहीं, बस ऑनलाइन कोर्स में ही इतना है, तो सुपर फाइन होने के बाद में काफी अच्छी ग्रोथ होगी।
एब्सोल्युटली। चलो, let's have a big round of applause for Lokesh Patil. And yes Lokesh, I think आपने अनम्यूट कर लिया है। तो Lokesh, I think you are from Bangalore, तो which language you are comfortable in, Hindi और इंग्लिश?
बोलिए। yes, हिंदी और इंग्लिश दोनों भी आता है सर।
दोनों भी आता है। ओके, तो लोकेश सबसे पहले आप अपने बारे में बताइए कि आप क्या करते हैं, क्या बैकग्राउंड है और कहाँ से हैं आप?
हाँ, मेरा सर बेंगलुरु से सर।
बेंगलोर से हैं। ओके,
हाँ, बेंगलुरु से। हाँ, मेरा ड्राइवर है, कैब ड्राइवर है।
कैब ड्राइवर है। ओहो वाह, कैब ड्राइवर।
हाँ, मेरा
तो कौन सी गाड़ी चलाते हैं आप?
मेरा क्वालिस और टीटी टेम्पो ट्रैवल।
तो ये आपका प्राइवेट कैब ड्राइविंग करते हैं या ओला उबर के साथ है आप, ऐसा कुछ?
हाँ, ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ सर, इसका फैक्ट्री का।
अच्छा, मतलब प्राइवेट है, आपका खुद का बिजनेस है ये।
हाँ, प्राइवेट। हाँ हाँ।
ओके ओके, ग्रेट। चलिए, बड़ा जानकर अच्छा लगा।
मेरा वाइफ is मेरा हाँ, मेरा वाइफ is ब्यूटिशियन है।
तो आप हमारे क्या बोल रहे हैं,
मेरा वाइफ is beautician है।
आपके वाइफ ब्यूटिशियन है।
नाही नाही, उघड ना व्यवस्थित कर सर, उलट केलंय, घडी नाही करे, उलट केलंय, सरळ कर.
ओके ओके, ग्रेट, ओके ओके। अच्छा, तो आप बेंगलोर में रहते हैं, ड्राइवर का काम करते हैं, तो स्पा थेरेपी कैसे दिमाग में आया कि यार स्पा थेरेपी करना चाहिए?
हाँ, मेरा वाइफ है ना सर, मेरा बोलता है कौन सा जो दूसरा जॉब करो, ड्राइविंग नहीं चाहिए ऐसा।
हाँ,
हाँ, मेरे
इथे ठेवलं
क्या नहीं चाहिए?
को ब्यूटिशियन में बहुत का आता, ब्यूटिशियन का ब्यूटी का मैं मेकअप करता, इसका थोड़ा थोड़ा आता।
हम्म
ये मेरे के बोल दिया VLCC में करता मेरा भाई।
हम्म
हाँ।
ओके। तो आपको कोर्स करने में, मतलब पहली बात तो लकी है आप, इतनी अच्छी वाइफ आपको मिली है जो आपको स्पा जैसे Profession में एक्चुअली सपोर्ट मिल रहा है आपको, because इतनी आसानी से मिलता नहीं है सपोर्ट अनलेस कि आपकी नॉलेज बहुत ज्यादा डीप है इसके अंदर।
Thank you sir. हाँ, तो Yes sir, yes
okay, अच्छा, आपको कितना टाइम लगा ये पूरा कोर्स को कंप्लीट करने में, ऑनलाइन पार्ट को?
सर। मेरा डेली 1 आवर 1 आवर मेरा काम करके आके मेरा फ्रेंड और मेरा वाइफ सपोर्ट करता।
ओके, और कितने दिन में आपका रफली हो गया ये?
सर मेरा के 20 डेज हो गए ना।
20 डेज हो गया है। ऑलराइट, तो रफली अराउंड आपको 20 डेज लगा, डेली 1 our का टाइम अगर आपने दिया तो।
यस सर। हाँ सर,
ऑलराइट, तो आपकी फीलिंग कैसी है अभी? How are you feeling within a month?
अच्छा आता सर। मेरा के सुडीस DPC आमेले आयुर्वेदिक। मेरा एक वाइफ है ना, मेरा टच देता ये ऐसा करना ऐसा करना, इसका थोड़ा VLCC में स्किन में करता ये।
हाँ,
हाँ, ये मेरा टच करके पूरा मेरा आता।
ओके, चलिए मैं एक सवाल, चलिए let's have a big round of applause for Lokesh K. And another question is, how many of you are feeling bigger?
Thank you.
Yes, कुछ तो बड़ा हो रहा है, हमारे अंदर दम आ रहा है। How many of you are feeling bigger?
<laughs> अच्छा है sir.
Sir. Can I share?
Yes, absolutely.
जैसे मैंने एक वीडियो आपका देखा था कि जो आप सर्टिफिकेशन था ऑफलाइन, कि ये कोर्स हम 4 दिन में या 5 दिन कितने दिन में कर सकते हैं, या अगर कम से कम समय में हो सकता है कि नहीं। ओके, जैसे आपने बोला कितना बिगर आपका फीलिंग है, तो फीलिंग देखने के लिए, दिखाने के लिए मैं एक आपको दिखा सकता हूँ कि मैंने 3 मेरे जो टी शर्ट मैंने लिए, तो प्रिंटिंग करके यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं, तो ये मैंने प्रिंटिंग करके यहाँ पे लिखा है yoga trainer
Yoga trainer plus therapist.
therapist. Yes yes, okay, this is first.
Okay, great. हाँ,
<laughs> एक जैसे बिगर आपका, जैसे ये फ्रंट में थेरेपिस्ट करके ऐसे एक साइन मैंने बनाया है। Okay,
great. Okay okay, so let's have a big round of applause for Sandeep.
हाथ के पंज, हाँ। तो यही मेरा Bigger <laughs> क्योंकि मुझे, हाँ
Really done well. ओके, तो क्या, हाँ जी, क्या है, मतलब आप क्या बताना चाह रहे थे कि मतलब ये तो बहुत ही माइंड ब्लोइंग आपने कर दिया है, तो यानी कि एक
नहीं, ये भी नॉलेज आपसे ही मिला है मुझे। ये भी वीडियो देखने के बाद जो जो वीडियो आपके हैं उससे ही नॉलेज हमें मिला कि हम कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं, कैसे जा सकते हैं, है कि नहीं।
हाँ हाँ, करेक्ट,
कोई कोई लोग अलग तरह से पैम्पलेट छापते ये करते हैं। अभी जाते समय हम लोग, जैसे मैंने एक शेयर किया था अपने दूसरे जो सर है अपने, कि मुझे क्लाइंट मिला है तो मैं कैसे ये कर सकता हूँ, ओके। तो तभी मुझे पता चला कि चलो हम लोग यहाँ पे अपने नाम वगैरह प्रिंट करके हम लोग ये कर सकते हैं, है कि नहीं, ऐसे।
एब्सोल्युटली। और एक बात होती है ना, देखिए जब हम कहीं पे जॉब भी करते हैं तो ऑब्वियसली बात है हम उनका टी शर्ट पहन के जाते ही हैं, तो अल्टीमेटली हम कंपनी का ब्रांडिंग कर रहे हैं और अब यहाँ पर आप अपने खुद के बिजनेस का ब्रांडिंग कर रहे हैं।
करेक्ट, Right.
Absolutely right. Okay, so चलिए आप सब लोग थोड़ा सा बड़ा फील कर रहे होंगे I am sure, और ये चीज तो आपने अभी बता भी दी है। और अब जो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि let's assume, एक मिनट के लिए सोचते हैं कि आपने ऑनलाइन को देखा ही नहीं होता और आप डायरेक्टली ऑफलाइन के लिए आते,
ओके।
तो क्योंकि अभी तक ऑफलाइन हुआ नहीं है बट फिर भी मैं एक सवाल पूछना चाह रहा हूं, और डायरेक्टली ऑफलाइन के लिए आते तो कंसिडरिंग अभी की सिचुएशन, सारा वीडियो देख के हो गया है और अब आप ऑफलाइन के लिए आएंगे तो इसमें आपका टाइम कम लगेगा या ज्यादा लगेगा, या फिर अगर आपने ऑनलाइन नहीं देखा होता और डायरेक्टली ऑफलाइन में आते तब ज्यादा टाइम लगता? तो यस संदीप, आपसे शुरू करते हैं।
यस ऑब्वियसली सर, अगर हम ऑनलाइन नहीं करके डायरेक्टली ऑफलाइन में आते तो ज़्यादा समय ही लगता। जैसे लोकेश पाटिल जी ने कहा है कि उन्होंने 1 मंथ और 28 सेशन उन्होंने किए हैं, ओके, मतलब ऑनलाइन वीडियो के बाद जो प्रैक्टिकली वो गए हैं, फिर डायरेक्टली हम ऑफलाइन में आते थे तो हमें थोड़ा जीरो नॉलेज होता, क्योंकि how to suppose to use the strokes, कैसे स्ट्रोक्स यूज करना है, क्या करना है, वो हमें पता नहीं चलता।
Yes,
लेकिन ये एडवांस और ऑनलाइन की वजह से एक प्लस पॉइंट हुआ कि हम लोग अभी फियरफुल आपसे भी कनेक्ट हो सकते हैं, या जो अपने मेन इंपॉर्टेंट है हमें देना किसे है, अपने पेशेंट को, ओके, तो उसके हम मतलब पूरे क्लियर माइंड होके हम लोग जा सकेंगे ऐसे online करके प्लस, लेकिन ऑफलाइन करके हम लोग नहीं जा सकते थे, उससे हम लोग ज्यादा टाइम लग सकता था हमें।
correct, absolutely. So let's have टाइम लगता था। ओके, चलिए ये आपका फीडबैक है और let's have a good round of applause.
यस
And Lokesh Patil, अभी आपसे है ये सेम सवाल, तो आपका क्या फीलिंग है इस सवाल पे?
सर मैं तो नेशनल स्किन इंस्टीट्यूट जैसे मतलब मैंने पढ़ा उसके बारे में तभी से मैं एक्साइटेड था। चाहे मतलब ऑनलाइन तो सर ठीक, ऑनलाइन ऑब्वियसली अच्छा ही था डायरेक्ट ऑफलाइन से, बस मैं मुंबई में पहले तो ऑफलाइन है, वो भी अंधेरी में है, तो एक्साइटमेंट थोड़ा मेरे को ज़्यादा है। अंधेरी मतलब वहाँ सब इन्फ्लुएंसर्स लोग वगैरह है, तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट थी ऑफलाइन का। तो वो तो अभी <laughs> स्टार्ट होने ही वाला है ऑफलाइन, बट ऑनलाइन से मेरा काफ़ी हाथ काफ़ी मेरा सुपर फाइन हो चुका है 50%, और ऑफलाइन में तो हो ही जाएगा सर।
Absolutely, absolutely. So let's have a big round of applause. And एक आपको देख के ना कुछ बात याद आ रही है, लोकेश पाटिल से मैं बात कर रहा हूँ।
सर
आप वही है जो आपने अपने डैड के साथ में आपने फोन किया था कि मैं मेरे डैड के साथ आने वाला हूँ, आप वही कैंडिडेट है या कोई और है?
नहीं सर, मैं नहीं हूँ।
Okay, all right, all right, चलिए no problem. And Lokesh के now question to you, same question.
बोलिए।
तो आपका क्या लगता है कि अगर आप डायरेक्टली ऑफलाइन पे आते तो आपका कहाँ टाइम ज्यादा लगता है या कम लगता है या अभी कम लगेगा?
सर मेरा के ऑफलाइन में आता ज्यादा टाइम होता है ना, थोड़ा प्रैक्टिस अच्छा हो गया ना, इधर काम देता, इधर नहीं देता। मेरा एक VLCC में मेरा वाइफ है रेफर कर दिया, ये सर्टिफिकेट मिलना अंत बोल दिया, पूरा कोर्स करके मेरा ऑफलाइन में आता सर।
बिल्कुल, हाँ, अच्छा, okay, great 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 great, absolutely. चलो, बड़ा मजा आ रहा है आज का सेशन लेने में और काफी सारी अलग अलग चीजें भी हो रही हैं। तो चलिए लोकेश के से ही शुरुआत करते हैं। तो लोकेश के, आपका भी फ्यूचर प्लान क्या है?
क्या सर?
आपका फ्यूचर प्लान क्या है, भविष्य में क्या करना चाहते हैं आप?
मेरा 1-6 मंथ काम करके मेरा ओन भी करता, मेरा वाइफ है ना, दोनों भी करता, ये ब्यूटिशियन का, ये स्पा थेरेपी।
और स्पा थेरेपी का क्या करेंगे आप? मतलब नहीं समझा।
सर मेरा ब्यूटिशियन और मेरे स्पा थेरेपी का दुकान बना,
दुकान मतलब एक स्पा सेंटर खोलने की बात हो रही है।
सेंटर बना ना, सेंटर खोलो।
चलिए, वेरी गुड।
मेरा ओन जगह है इसका, मेरा फ्रेंड का जगह है।
हाँ, अच्छा, आपका खुद का जगह है।
हाँ, मेरा फ्रेंड, हाँ
ओके, और ये कहाँ पर है आपका जगह?
जगह इधर बेंगलुरु में है सर।
बेंगलोर में है। ओके ग्रेट।
हाँ,
चलिए, तो ऑब्वियसली बात है कि स्पा सेंटर आप ओपन करना चाहते हैं, तो let's have a good round of applause for Lokesh के, उनका फ्यूचर प्लान बड़ा अच्छा लग रहा है।
thank you sir.
एंड यस संदीप, आपका फ्यूचर प्लान क्या है?
First of all future plan जो मुझे नॉलेज मिला है आपसे, ओके, और दूसरे थ्रू the videos जो भी है, तो उससे मुझे अवेयरनेस लाना है लोगों में पहले, क्योंकि आज ज़रूरत या आज ये ज़रूरत है, क्योंकि जैसे हम लोग लॉकडाउन में सफ़र बहुत लोगों ने किया है, ओके, और वो सफ़र जो भी वेरी बैड एक्सपीरियंस भी है, सबके साथ भी हुआ रहेगा, ओके।
एग्जैक्ट,
जैसे आपने आपके डैडी के बारे में थोड़ा मुझे पता नहीं, तो वो सेशन थोड़ा मैं ये नहीं हुआ था, तो उसके वजह से ये आज इम्पोर्टेंट है।
हाँ,
क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि जो भी प्रॉब्लम फेस हुए हैं वो हमें प्रॉब्लम पहले सेफ्टी साइड में जाना है। तो यह लोगों में अवेयरनेस ला के फिर मैंने भी सोचा कि अपने आगे अपडेट मास्टर डिग्री यहाँ से करूँ मैं। ये मेरा पहला फ्यूचर है, पहले लर्निंग करेंगे फिर आगे का सोचा है मैंने। जितना मैं लर्न कर सकता हूँ उतना मैंने करने का सोचा है sir.
ठीक है। तो क्या मैं इस बात के ऊपर आपको थोड़ा सा फीडबैक दे सकता हूं?
Yes sir, yes, sure sure.
Okay, चलिए, आप में से कितने लोग परफेक्शन माइंडसेट वाले हैं, यानी कि मेरे को जो काम करना है वो परफेक्टली करना है?
Anybody? Okay, only two people. Okay, तीनों भी, तीनों भी। ओके, चलिए मैं एक चीज बताना चाहता हूं आपको, और ये शायद एक अच्छा लर्निंग हो जाएगा। क्या होता है कि हम चाहे कितना भी सीख ले, हम कभी भी परफेक्ट नहीं बन सकते। करेक्ट है? तो कई बार क्या होता है कि परफेक्शन के चक्कर में हम जो एक्शन लेना होता है ना, वो पीछे छूट जाता है।
करेक्ट करेक्ट.
तो एंड में होता क्या है कि we become the ज्ञानी बाबा। फिर हम ज्ञान देना शुरू करते हैं और ज्ञानी बाबा बन जाते हैं। और हमें ज्ञानी बाबा नहीं बनना है। हमारा जो मेन मुद्दा है वो है यार हमारी लाइफ में या तो फाइनेंशियल फ्रीडम आ जाए, या हमारे ऊपर अगर लोन है तो हमारी लाइफ लोन फ्री हो जाए, या हमारी रिलेशनशिप में कुछ ट्रबल है तो हमारी रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी आ जाए। बेसिकली स्पा के यही तीन पर्पस है। करेक्ट है कि नहीं? राइट। हेल्थ और ऐसे बहुत सारे बेनिफिट है, but I am not getting into that. But ultimately as a spa therapist हमारा पर्पस है कि या तो हमें फाइनेंशियल फ्रीडम मिले, या हमें लोन फ्री लाइफ मिले, या हमारी रिलेशनशिप इंप्रूव हो। That is for us. And what the customer is getting, they are getting good health, good health in terms of mental stress से बचना, उनकी रिलेशनशिप में जो कॉन्फ्लिक्ट है उनसे बचना, और उनके जो है एक कहीं ना कहीं एक पीसफुल लाइफ का डायरेक्शन वो हो गया उनके लिए, और ये हो गया हमारे लिए। एज ए थेरेपिस्ट की मैं बात कर रहा हूं। तो the point here is कि हमें परफेक्शनिस्ट माइंडसेट के साथ आगे नहीं जाना है और हमें इस एक्शन ओरिएंटेड माइंडसेट के साथ आगे जाना है। सिंपल सी भाषा में बात करते हैं। आप सबने वीडियो देखा है और वीडियो देखने के बाद आपको पहले इतना सा आता था, लेकिन अब एटलीस्ट इतना तो आता है।
Yes.
लेकिन जो बाहर की दुनिया है उनको इतना भी नहीं आता है। The point here is कि उनको अगर इतना आ रहा है तो आपको इतना आता है, तो आप इतना ज्यादा जानते हैं उनसे, राइट? उनको इतना सा पता है लेकिन आपको इतना पता है। It means आप अपनी सर्विस का एक्शन ले सकते हैं and you can start earning immediately without waiting. Making sense?
Yes.
Am I making sense?
Yes, yes sir.
Right, क्योंकि परफेक्शन तो कभी लाइफ में आएगा ही नहीं। तो इसी के ऊपर एक डिक्लेरेशन हम करेंगे, और डिक्लेरेशन का मेथड क्या होता है कि हमें सबसे पहले अपने दिल पे हाथ रखना होता है, ऐसे दिल पे हाथ। यस एवरीवन, दिल लेफ्ट में होता है, अगर किसी को नहीं पता है Lokesh, it is in the left, not on the right.
Okay.
Right. नहीं, आपने भी गलत कर लिया लोकेश। लोकेश दिल लेफ्ट में होता है।
Okay sir. Okay sir.
अच्छा, आप लेफ्ट में ही हो, शायद आप उल्टे दिख रहे हो शायद इस वजह से। Our heart is on the left side, सबको पता है ना?
पता है, पता है।
Yes yes yes.
Clear? हाँ, वेरी गुड। ओके, अब मेरे साथ बोलना आप, perfection is
Perfection is,
again, perfection is
Perfection is
perfection is,
again, perfection is bullshit.
Perfection is Bullshit.
Perfection is bullshit.
क्या बोला? Perfection is
Perfection is bullshit.
Progress is the key.
Progress Is the key.
Is the key.
Perfection is bullshit, progress is the key.
Progress is the key.
Lucky.
Perfection is the bullshit.
The bullshit, progress is the
Progress is the key.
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 मुद्दा समझ में आया क्या बोला? कि परफेक्शन के चक्कर में हमें अपनी प्रोग्रेस को नहीं रोकना है, क्योंकि मैं ये जानता हूं जब भी हम स्पा का कोर्स करने आए हैं तो हम फाइनेंशियली साउंड होने के लिए आए हैं।
Correct.
तो start taking action instead of waiting for that perfect moment कि हाँ भाई जब पूरे मास्टर बनेंगे तब हमें ये करना है, राइट। तो ये जो डिक्लेरेशन है इसका मतलब क्या होता है कि इसको हम सबसे पहले दिल पे हाथ रख के बोलते हैं, राइट। क्यों बोलते हैं दिल पे हाथ रख के? क्योंकि हम जब दिल पे हाथ रखते हैं तो कई बार एक पॉइंट होता है कि हम खुद से झूठ नहीं बोल सकते, इसलिए इसको बोलते हैं डिक्लेरेशन, और दिल पे हाथ रख के इसको बोला जाता है। ऑल राइट, तो चलिए, good Sandeep, thank you so much for sharing and let's move to Lokesh Patil.
Thank you sir.
Lokesh Patil, आपका फ्यूचर प्लान क्या है?
सर मैं स्टार्टिंग में फ्रीलांसिंग स्टार्ट कर रहा हूँ और मैंने पुणे में जो 4 फिटनेस सेंटर है उनके साथ में कोलैबोरेशन की बात भी कर ली है।
ओके, Okay great,
तो उनके थ्रू ही काफ़ी सारे क्लाइंट मिलने वाले हैं और उन्होंने एफिलिएट कमीशन रिक्वायर किया है उसके रिलेटेड कि हम आपको क्लाइंट देंगे और समथिंग एफिलिएट कमीशन जो है वो बोला है। तो फ्रीलांसिंग का प्लान है सर अभी।
ओके। देखिए अभी जो मुझे चीजें समझ में आई है, लोकेश के हैं जो स्पा सेंटर खोलना चाहते हैं, एंड संदीप आपका प्लान थोड़ा सा एक बार आपको रीब्रीफ करना पड़ेगा, क्या करना चाह रहे हैं अभी, what is your future?
मैंने Sir start तो किया, जैसे मैंने योगा ट्रेनिंग के लिए जाता हूँ, trainer, I am a yoga trainer also, okay.
हाँ,
तो उनको ही मैंने ये अप्लाई कर रहा हूँ therapy.
उन्हीं को आप Cell कर रहे हैं, तो यानी कि आपका जॉब नहीं है बट आप एक फ्रीलांसर की तरह काम कर रहे हैं।
या yes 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 yes
okay, तो आप दोनों फ्रीलांसर हैं और वो स्पा सेंटर खोलना चाहते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट यहाँ पे क्लियर होता है। और इसमें भी अभी आपका जब ऑफलाइन हो जाता है, जब ऑफलाइन कोर्स कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद हम ये दोनों चीजों का आइडिया आपको देने वाले हैं कि कैसे आप इसके अंदर अपने क्लाइंटल को बना सकते हो। I am sure जो 8 सक्सेस फॉर्मूलाज हैं वो सब आपने देखे होंगे वीडियोस
yes,
देखिए देखिए,
के अंदर, है ना। ब्लॉगिंग कैसे करना है, यूट्यूब कैसे करना है, 2 क्लाइंट का फॉर्मूला क्या है, स्पा सेंटर कैसे ओपन करना है, तो सारे फॉर्मूलाज आपने देखे होंगे और उसका नया वर्जन भी अभी आने वाला है। We also understand कि वहां पे कुछ इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है, तो we are creating version 2 और उसका भी एक्सेस आपको विदाउट एनी एक्स्ट्रा कॉस्ट मिलने ही वाला है,
good good good, thank you sir.
Right.
You sir, thank
thank you.
और इवन अगर उसके अंदर फ्यूचर में कोई भी थेरेपी हम ऐड करेंगे, it will have no cost.
you sir.
Right, no extra charge. हो सकता है उसके अंदर हम हेड मसाज को ऐड कर दें, हो सकता है कुछ और नया टाइप का कुछ आ गया, हो सकता है कि स्वीडिश मसाज में कुछ नया टेक्निक आ गया तो उसको हम ऐड करें, तो कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है, वो आपका लाइफ टाइम एक्सेस है उसके अंदर।
Correct,
I hope it is making you feel better.
Yes sir, super excited.
yeah sure.
Absolutely.
जैसे सर my question कहने से, जैसे हमें ये जो मिला है वैसे मिलेगा ऑनलाइन का वीडियोस वगैरह, मतलब ऐसे एक्सेस मिलेगा कि?
इसी में मतलब जो आपके पास अभी यूजर आईडी पासवर्ड है वही
Correct,
Okay,
डाल के बस उसमें कुछ चीजें ऐड हो जाएंगी लिस्ट में।
and we can join practical session also.
उसमें प्रैक्टिकल सेशन, यस, तो प्रैक्टिकल सेशन का अभी इतना सोचा नहीं है, बट अल्टीमेटली जब आपका एक बार ये वाला प्रैक्टिकल हो जाएगा तो उसके बाद एक मान के चलिए ना, आप अभी ऑफलाइन प्रैक्टिकल करने के बाद आप बिगिनर नहीं रहे, तो अगर आप video भी देख लेंगे ना तो you will be sorted,
Right, right,
Yes sir, yes yes,
yes yes,
क्योंकि एक बार अगर आपका प्रैक्टिकल हो गया तो आपको पता चल गया, क्योंकि फिर वो एक और पूरा ओरिएंटेशन मिल जाता है कि हाँ यार लो प्रेशर मतलब क्या, नो प्रेशर मतलब क्या, और मीडियम प्रेशर मतलब क्या, और हाई प्रेशर मतलब क्या, क्योंकि उसका तो प्रैक्टिस यहाँ पर होने ही वाला है।
sure.
वेल, चलिए everyone, let's have a good round of applause for all of you.
thank you sir.
Yes, all right. तो अभी इसके अलावा अगर आप में से कोई कुछ शेयर करना चाहता है तो प्लीज शेयर।
सर मेरे को 7 से 8 क्वेश्चन मैंने लिखे हुए हैं, सो Q&A session बाद में होगा या अभी?
अगर थेरेपी रिलेटेड है तो वो हम मंडे को करेंगे 7 to 8 PM, तो you can join any time, that is absolutely fine.
Okay okay,
और अगर कोई और चीजें हैं तो वो शेयर कर सकते हैं सर्टिफिकेशन रिलेटेड
certification.
या offline training related.
Okay sir, जो ऑफलाइन ट्रेनिंग 13 से स्टार्ट हो रहा है, ओके, सो वो जो स्टार डॉर्मेट्री है उसका नंबर चाहिए था सर बुकिंग के लिए।
Okay sir, offline.
नंबर ओके, ग्रुप में आ जाएगा स्टार डॉर्मेट्री का नंबर।
ओके,
ओके,
बस।
और शेड्यूल भी आएगा, अभी शेड्यूल आना बाकी है आपके पास, तो शेड्यूल आ जाएगा।
Okay sir.
Okay, और संदीप, आप भी 13 तारीख से ज्वाइन कर रहे हैं, बाद से ज्वाइन कर रहे हैं नेक्स्ट बैच से?
no sir, if you can suppose allow me in the morning, आप अगर दे रहे मॉर्निंग में आफ्टरनून सेशन।
अच्छा, वो मॉर्निंग वाला चैलेंज है, ओके ठीक है, चलिए इसको अभी के लिए होल्ड करते हैं, बट जो शेड्यूल है अभी उसी के ऊपर रहते हैं।
हाँ या क्योंकि अभी
एनीवे एवरी मंथ बैच होने ही वाला है। Okay,
13 से हमारा स्कूल चालू हो रहा है ना session, and my school is in afternoon session.
that is okay, no problem, no problem. And Lokesh, are you joining for the practical session?
Sir मेरा मंडे आता, मंडे you coming 12 o'clock आता है ना, मेरा क्या आता ये टाइम 14 के ज्वाइन होता
क्या होता है?
मेरा बेंगलुरु से आता है ना सर।
13 इवनिंग आता, 14 से जाना था सर, ज्वाइन कर।
14 से आप ज्वाइन करेंगे?
हाँ ओके सर।
अच्छा, 13 से ज्वाइन नहीं कर पाएंगे।
हाँ इधर से आ गए ना, संडे से निकलना है ना, संडे से थोड़ा काम है मेरा।
अच्छा, ओके ओके, तो मतलब आप ज्वाइन तो कर रहे हैं बट एक दिन लेट ज्वाइन कर रहे हैं।
ये एक दिन लेट में आता।
ओके, तो आपने फॉर्म फिलअप किया है?
फॉर्म नहीं है सर, आप आज अभी करता सर।
हाँ, वो टीचेबल सॉरी सिल्वर स्टूडेंट के ग्रुप में डाला हुआ है फॉर्म, तो उसको आपको फिल करना है।
ओके हाँ पता है सर, पता है, पता है सर।
हाँ, पता है ना? ऑल राइट, चलिए कुछ चीजें मैं ब्रीफली आपको बता देता हूं। नंबर वन, हाँ नंबर वन की, यस कुछ बोलना है लोकेश के?
सर नहीं है, नहीं है, बोले बोले सर।
ओके, तो पहला पॉइंट कि ऑफलाइन ट्रेनिंग का भी एक प्रॉपर शेड्यूल है, राइट?
Okay
थोड़ा सा स्ट्रिक्टली उसको फॉलो करेंगे। उसके पीछे वजह क्या है, क्योंकि आपको 6 दिन मिल रहा है, राइट, मंडे से लेकर सैटरडे तक। वो एक अलग बात है कि हम अनलिमिटेड बैचेस आपको दे रहे हैं, बट उसमें आपको पूरी एनर्जी के साथ रहना है ताकि आपका दिमाग कहीं और ना जाए। तो शेड्यूल है वो एक दिन पहले आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा, ठीक है, तो वो कोई चैलेंज नहीं है। दूसरा आपका क्या है कि जो रिटर्न टिकट है वो सैटरडे नाइट का कर सकते हैं या संडे मॉर्निंग का कर सकते हैं आप, अगर आप रिटर्न जाना चाह रहे हैं बाद में कोर्स होने के बाद, बट सैटरडे को लेट इवनिंग तक हो सकता है। क्लियर है?
okay
okay. दूसरा, अगर आपको लगता है कि 6 दिन मेरे लिए कम हुए तो you can attend even the next batch, उसका नेक्स्ट बैच, उसका नेक्स्ट बैच, जितने बैच चाहे आप अटेंड कर सकते हैं at no extra cost.
okay
Clear है?
clear.
Clear. और इसके साथ साथ कुछ हमने एक ऐसा सिस्टम बनाया है जहां पर जब भी आप क्लास में आएंगे तो उससे पहले एक बार वीडियो देखकर क्लासेस में आएंगे, क्योंकि उसके ऊपर आपका क्वेश्चन आंसर भी होने वाला है। और उसके पीछे एक सिंपल सा आंसर, मेरा एक लॉजिक रहता है, मास्टर बनने के लिए थोड़ा सा मेहनत लगता है, Right?
Yes.
और वो मेहनत आप मेंटली रेडी रहे कि हाँ यार, मतलब आपको देखिए टेक्निक आप सीख जाएंगे, लेकिन टेक्निक सीखेंगे तो आप टेक्नीशियन बनेंगे, मास्टर नहीं बनेंगे, राइट? तो टेक्निक के साथ साथ चीजों को एक्सप्लेन कैसे करना है, उनको फॉर्मुलेशन में कैसे लाना है, और उसमें क्या करना है क्या नहीं करना है, अपने कस्टमर का काउंसलिंग कैसे करना है। I am sure ये सब लोग जानते हैं कि जब भी कोई बिजनेस हमें बड़ा बनाना होता है तो उसके लिए हमारा कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Am I right?
Okay sir.
Absolutely right. तो जस्ट अ सेकेंड, कुछ चैलेंज हुआ, क्या हुआ? One second, let me just minimize this screen a little bit. Okay, तो अभी मैं कुछ चीजें आपके साथ शेयर करता हूं।
ओके, तो चलिए अभी जिन लोगों ने अटेंड नहीं किया है तो उनके लिए बस एक स्क्रीन के ऊपर है कि भाई आप उनको भी टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, because वो अगले फ्राइडे को अटेंड कर सकते हैं। तो let me just show this on screen, नहीं तो काफी लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा। ओके, तो you can attend next Friday. और उसके बाद जस्ट अ सेकेंड, ओके, कुछ गोल्डन लाइंस का मैं हमेशा यूज करता हूं, और वो गोल्डन लाइन जैसे आज का एक हमारा जो लाइन है वो ये है कि हमें कई बार आपके साथ ऐसा हुआ रहेगा कि जब आप बहुत सारी चीजें एक साथ आ जाती है ना और सारे काम एक साथ करने की कोशिश करते हैं तो बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है और हम मिस्टेक करने की पॉसिबिलिटी हमारी बढ़ जाती है, यानी कि डिजास्टर उस मोमेंट में हो सकता है। तो एक चीज है जो हमें हमेशा याद रखनी है कि हमें we have to take one step at a time. अब कौन सा स्टेप लेना है वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आपकी प्रायोरिटीज क्या है। हो सकता है मेरे लिए जो मुझे एक स्टेप लेना है वो अलग हो और आपको जो स्टेप लेना है वो अलग हो, क्योंकि मेरी लाइफ की सिचुएशन अलग है, आपकी लाइफ की सिचुएशन अलग है। तो एज पर the priority हमें डिसाइड करना होता है कि पहला स्टेप कौन सा लेना है और एक टाइम पे एक ही स्टेप लेना है। I hope it is making sense to you.
Yes sir.
Yes, absolutely.
Yes.
और जो दूसरा है कि जब भी हम चीजें सीखते हैं, जैसे कि हमने let's say आपने सुना होगा अगर वकील अपनी वकालत पास कर लेता है तो एक ओथ होती है, है ना, एक कसम होती है, एक डॉक्टर भी कसम खाता है। तो इसी तरीके से एक जब आप स्पा थेरेपी करते हैं तो उसमें भी एक ओथ का सिस्टम है और जिसको हम बोलते हैं code of honour, right. Code of honour का मतलब कि आप अपनी लाइफ में अपने लिए कुछ रूल सेट करते हैं, ठीक है। हम आदत की बात नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, हम सबकी एक आदत है भाई इतने बजे उठेंगे, इतने बजे ये करेंगे, उतने बजे वो करेंगे, ये तो हो गई आदत। लेकिन जब हमारे काम की बात आती है तो हम कुछ रूल सेट करते हैं ना, भाई आज मैं इतने बजे मैं ये मीटिंग में जाने वाला हूं, उतने बजे मैं वो मीटिंग में जाने वाला हूं, मैं इस तरीके से डील करने वाला हूं। तो मैं तरीके की बात कर रहा हूं, समझो बात आप, तो मैं तरीके की बात कर रहा हूं, मैं टास्क की बात नहीं कर रहा हूं। तो तरीके में हमारा कोड ऑफ ऑनर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक एग्जांपल से समझाता हूं, जैसे कि अप्लाई don't supply, इसका कोई मतलब बता सकता है? Yes, anybody?
Apply means we have to suppose कोई जो बात सीखते हैं उसको हम लोग अप्लाई करते हैं। एंड सप्लाई मत, we are not a manufacture, मतलब हम लोग बेचते नहीं है क्या। फॉर एग्जांपल सप्लाई करना मतलब कि हम लोग जो चीजें ये है वो सप्लाई कर रहे हैं, मतलब कैसे भी करें विदाउट एनी नॉलेज।
ओके, चलिए ठीक है, let's have a good round of applause, but I will definitely point it out. Yes, Lokesh Patil, आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है इस लाइन से?
सर अप्लाई मतलब जो अपना थेरेपी है तो ठीक है, बट उसमें अभी मोस्टली जैसे कि काफ़ी थोड़ा अभी ए प्रोफेशन को थोड़ा सा अलग टाइप से भी कुछ मतलब लोग हैं ऐसे सोसाइटी में, तो वैसी चीज़ें मतलब रिस्ट्रिक्टेड करना चाहिए खुद ने, और खुद ने ऐसा करना चाहिए कि ये चीज़ें नहीं करना है। तो that's apply and supply.
All right, चलिए let's have a good round of applause. And yes, Lokesh के, what is your understanding?
Sir
इस लाइन से क्या समझ पाए आप, apply don't supply?
Apply मेरा काम कर रहे हैं, अप्लाई ये सप्लाई है क्या यार, दूसरा ये है ना, ये सप्लाई करने का, ये सप्लाई बोलता।
ओके, चलो let's have a good round of applause here also. Okay, so apply and don't supply का मतलब ये होता है कि जैसी चीजें हम अपनी कुछ चीजों में एक या तो हम टाइम इन्वेस्ट करते हैं या पैसा इन्वेस्ट करते हैं, राइट, और उन चीजों को हम सीखते हैं, राइट, और सीखने के बाद कई बार हम सिखाना शुरू कर देते हैं।
ओके।
Notice it, notice it. तो अगर आप डायरेक्ट सिखाने जाते हैं, जबकि रूल ये है कि ज्यादा अच्छा तरीका सीखने का क्या है, सिखाना, बट जब आप उसको अप्लाई पहले करें, सिखाए बाद में। Are you getting what I am trying to say? यानी कि आप तब सिखाने की बात करो या तब लोगों को बताने की बात करो जब आप उन चीज से कुछ अर्निंग कर चुके हो। तो you first apply and prove it to yourself कि हाँ यार मैंने कुछ सीखा था and I have made good amount of money, or maybe I am living a loan free life, or maybe I have stabilized my relationship. Once you have applied to it, then start teaching it. Then maybe you can supply. Understood? Everybody understood?
Okay, yes.
Clear clear.
Clear. All right. Let's move to the second point. Spa therapy में या किसी भी सर्विस इंडस्ट्री में एक माइंडसेट हमारे लिए बहुत जरूरी होता है, और वो माइंडसेट क्या होता है कि एक सर्विस माइंडसेट की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है, करेक्ट है? तो जो भी एक और सर्विस इंडस्ट्री अपने आप में एक बड़ी इंडस्ट्री है, बट उस सर्विस इंडस्ट्री में भी लोग पैसा खींचने का बात पहले करते हैं और सर्विस का बात बाद में आता है। ऐसा कितने लोगों ने एक्सपीरियंस किया है कि आपने घर में किसी को सर्विस के लिए बुलाया और बंदे ने पैसा लिया और उसके बाद सर्विस का नामो निशान नहीं है? किसके साथ हुआ ऐसा?
ये अभी तक मेरे साथ तो हुआ नहीं वैसे।
Alright, yes Lokesh, Lokesh want to say something?
Sir event line में तो हमेशा का है सर ये। अगर इवेंट लाइन में अगर आप एडवांस अगर पे करते हो तो काम के लिए कट कट काफी करना पड़ता है।
Event line में? हाँ।
<laughs> मतलब करवा लेना पड़ता है, नहीं तो काफी सारा फोन नहीं उठाएगा सामने वाली पार्टी है। और काफी सारा मुझे काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है सर।
ओके, तो आपका कुछ इंसिडेंस है जो बता सकते हैं?
सर एक फ्लावरिस्ट था जिसे कि मतलब एक वेडिंग डेकोर का काम दिया था मैंने। तो उसका मतलब पॉलिसी था कि पेमेंट पूरा चाहिए हमको। तो मुझे मेरे काफ़ी उस दिन काफ़ी पैक शेड्यूल था, मेरे 3 वेडिंग थे एक साथ में। तो वहाँ उसको काम करवाना था और उसको पेमेंट वेमेंट एडवांस है तो मैंने एडवांस दे दिया था। बट उसने सर वो टाइम पे नहीं किया वो काम। तो 1 आवर लेट, मतलब इवेंट भी एक थोड़ा सर्विस का पार्ट है, तो 1 आवर लेट अगर क्लाइंट को सर्विस मिलता है तो सर्विस क्लाइंट वो फ्लावरिस्ट को नहीं बोलेगा ना सर, मेरे को बोलेगा। तो मुझे काफी काफी ज्यादा सुनना पड़ा है मुझे, मतलब मेरे क्लाइंट से कि आपने जो कमिटमेंट दिया था हमको लेट करना पड़ा, स्टेज का जो प्रोग्राम था वगैरह, तो ऐसा थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है मेरे साथ में।
एग्जैक्टली। Well, thank you so much for sharing this. Let's have a good round of applause and I will speak on this.
Thank you, thank you.
Yes, Lokesh के आपके साथ कुछ ऐसा इंसिडेंस हुआ है?
होगा सर, होगा सर। मेरे को एक कैब बुक करके इसका घर का पास चले गया, थोड़ा लेट होगा ट्रैफिक में, कैंसिल कर दिया।
ओके,
ये प्रॉब्लम होगा।
अच्छा, ओके। तो पॉइंट की बात यह है, देखो लोकेश, जो आपके केस में हुआ वो इंटीग्रिटी इशू हुआ है, यानी कि और इंटीग्रिटी की कमी आज के टाइम में बहुत लोगों के अंदर है, इतनी आसानी से इंटीग्रिटी आपको मिलती नहीं है। लेकिन उसका एक तरीका भी होता है चीजों को सॉल्व करने का, कि अगर हमारा खुद का माइंड सर्विस ओरिएंटेड है ना, तो देखिए चीजों को माइंड में रखने से सामने वाले को नहीं समझ में आएगा।
Okay sir, okay
मैं सिंपल भाषा में बताता हूं, काफी सारे लोग बोलते हैं यार मैं ईमानदार हूं, है ना, और काफी सारे लोगों को हम देखते हैं यार कैसे भी करके पैसा बना लेते हैं, आगे बढ़ते चले जाते हैं और उनको कोई अच्छा नहीं बोलता।
okay okay
मिले होंगे ना एक दो लोगों से ऐसे जो हमारे आसपास होते हैं, पैसा बहुत बनाते हैं लेकिन कोई अच्छा नहीं बोलता उनको।
Yes true sir. सर मेरे ही फील्ड में काफी सारे मतलब जो मेरे बैचमेट थे काफी आगे निकल चुके हैं इवेंट लाइन में। और मैं लॉकडाउन का बहाना देते देते, मतलब उनका कहना ऐसा है कि तू बहाना देते देते घर पे ही बैठा, हम तो निकल लिए आगे, ऐसा है। <laughs> ऐसा है।
तो पॉइंट की बात यह है कि if you are honest, market your honesty.
okay.
तो if you have a service mindset, tell people I am service oriented mindset and I am looking for the same mindset. अगर आप वो नहीं हो तो please do not deal with us. I think जब आप ये बताते हैं, उनको एक्सप्लेन करते हैं, चीजें काफी आसान हो जाती हैं। Making sense? Yes, absolutely.
Correct correct.
चलिए थोड़ा सा आगे जाते हैं। Help people to relieve from stress. तो सर्विस ओरिएंटेड माइंडसेट का थोड़ा सा मैंने एक्सटेंशन लिया है, तो इस लाइन से लोकेश के आप क्या समझते हैं?
क्या सर?
इस लाइन से क्या समझते हैं आप? Help people to relieve from stress.
Sir मेरे के हेडफोन नहीं है, क्लियर नहीं आता सर, मेरा घर में चलता है ना, क्लियर नहीं आता।
अच्छा, ओके, चलिए, no problem. Lokesh Patil, you want to add something to it?
Sir relief stress मतलब वही थेरेपी, मतलब थेरेपी अप्लाई करने के बाद में स्ट्रेस उनका लो होगा, then काफी सारे इश्यूज हो गए उनको, जैसे माइग्रेन, टेंशन काफी सारा, तो उनका रिड्यूस होगा सर्विस हम अप्लाई करने के बाद में।
ओके, चलो, thank you so much for adding. I will come back to you. Yes Sandeep.
Sir, I saw one video lymphatic massage के बारे में आपने थोड़ा सा बता, मतलब बहुत अच्छी तरह से बताया जो भी वीडियो में है। तो जो अपने लिम्फ नोड है, ओके, अभी कहाँ कहाँ पे थोड़ी गांठ बन जाती है या ये हो जाता है, तो वो जो आपने मतलब मैंने खुद ये अप्लाई मेरे मिसेस के ऊपर किया, तभी ये थोड़ा सा मतलब कि मुझे भी नॉलेज हुआ, नॉलेज नहीं था तभी, तो वो अप्लाई होने के बाद थोड़ा सा उनको रिलीफ मिला है सर। मतलब ये मैंने प्रैक्टिकल जैसे आपसे सीखा मैंने, वो थोड़ा प्रैक्टिकल में गया, इसलिए आपने अभी जो क्वेश्चन बताया उसका ये आंसर मेरा होगा।
Exactly. <laughs> All right, all right.
Yeah
तो the point here is कि help people to relieve from stress. तो बेसिकली क्या है कि मैं आपको कुछ ऐसी चीजें बताने की कोशिश कर रहा हूं कि स्ट्रेस के सारे सिनोनिम्स आपको पता होने चाहिए। कि I am a good spa therapist and I am a master who can relieve you from stress, who can relieve you from anxiety, who can relieve you from insomnia, who can relieve you from panic attack, who can relieve you from depression, etc., etc., etc.
Okay.
Are you getting?
very very good sir. <laughs> Yeah, yes
Are you getting it?
Okay.
So this is how you take things ahead in life, because 90% लोग अभी चलो पहले तो जो थोड़ा सा दिमाग से परेशान होता था उसको पागल ही बोल दिया जाता था, बट क्योंकि अवेयरनेस बढ़ी है और उस अवेयरनेस में आज के टाइम में पागल नहीं बोलते, बट वो इतना जरूर बोलते हैं भैया एक बार साइकेट्रिस्ट को दिखा लो, राइट।
yes, we got it. Correct
और साइकेट्रिस्ट जो है ये सारी टर्मिनोलॉजीज का यूज करता है और वो टैबलेट के भरोसे लोगों को हेल्दी रखने की कोशिश करते हैं।
यस।
ठीक है, इमरजेंसी में टैबलेट लेना ठीक है, I am a doctor तो मुझे पता है एलोपैथी का रोल क्या है, करेक्ट है, I am an MBBS doctor, तो टैबलेट लेना इमरजेंसी में ठीक है, बट अगर आपको लॉन्ग टर्म हेल्दी रहना है तो होलिस्टिक थेरेपी यानी कि जो हमारी स्पा थेरेपी है, ये आपको इन सारे सिम्टम से बचा सकती है। Stress, anxiety, insomnia, depression, panic attacks, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और I am sure कि सबने उसका शेड्यूल तो देख ही लिया होगा, तो उसके ऊपर भी फोकस करना जरूरी है, क्योंकि 90% प्रॉब्लम आज के टाइम में यही है। तो you got to you can say market it really well the stress point of view, because देखिए लोगों को पता होना चाहिए कि आप ये चीज ठीक कर सकते हो, that is the whole point. अगर पता ही नहीं होगा, देखिए एक बंदा होता है बोलता है यार मैं मसाज थेरेपिस्ट हूँ, हाँ ठीक है होंगे मसाज थेरेपिस्ट, क्या फर्क पड़ता है, हजारों मसाज थेरेपिस्ट है। बट अगर एक मसाज थेरेपिस्ट ये बोलता है कि I can treat your panic attack, I can treat your anxiety, I can help you to relieve from stress, I can help you to relieve from depression, I can help you to relieve from insomnia using my spa therapy,
Okay,
it is making sense. Clear?
clear clear.
Clear clear.
Absolutely. All right. चलिए last point, help people to relieve from body pain. अब इसका थोड़ा सा मतलब मैं और जानना चाहूंगा सबसे। Yes, anybody who want to add to it?
Sir, can you repeat sir?
Help people to relieve from body pain. Body pain से लोगों को बचाना। कुछ भी ऐड कर सकते हैं आप, no problem. Yes Lokesh, you want to say something?
क्या sir?
Lokesh Patil.
Okay, body pain means जैसे कि डीप टिश्यू मसाज है सर, वो Apply करके मोस्टली जैसे कि अभी मैंने फिटनेस सेंटर के साथ में कोलैबोरेशन किया है, तो उनका काफ़ी जो मतलब मसल पेन्स वगैरह होता है वो तो उससे रिलीफ होगा ही।
Yes, very good.
और काफ़ी सारे मतलब अदर लोगों का अभी जैसे कि मेरे इवेंट लाइन में हमारा दिन दिन भर काम होता है, तो वहाँ से भी मुझे काफ़ी सारे मतलब मिलने वाले क्लाइंट्स, उनका मैं कि बॉडी पेन उनका थोड़ा सा मतलब बोन पेन आपने जैसे बताया कि बोन पेन तो ठीक नहीं कर सकते, लेकिन मसल पेन तो डेफिनेटली सर मैं 3 सेटिंग 4 सेटिंग में उनका डेफिनेटली ठीक कर सकता हूँ।
मसल पेन के मास्टर हो आप, अब ये मान के चलो Muscle pain के you are the master.
Okay, yes sir. Yes sir.
ओके, हाँ, यस प्लीज कंटिन्यू।
सर बस इतना ही है।
चलिए चलिए, good round of applause for good sharing.
Thank you sir.
Yes, Lokesh के, you want to say something? आप कुछ बोलना चाहेंगे इस बात के ऊपर?
क्या सर, क्या सर?
बॉडी पेन से आप क्या समझ रहे हैं, कैसे आप हेल्प कर सकते हैं?
सर डीपीसी मसाज में मसाज कर दिया, ये मेरा के बैक पेन होता है ना, ये होता है। हेलो।
हाँ जी बोलिए ना, सुन रहे हैं।
Hello
Yes, we are listening.
sir,
Okay, शायद
clear नहीं, वॉइस क्लियरेंस नहीं है, रनिंग में है।
ओके ओके, चलिए let's move to Sandeep. Yes, anyways thank you so much for sharing. Yes,
Yes sir.
हाँ जी,
फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जो बॉडी पेन हो रहा है वो किस वजह से हो रहा है, first of all because of जो भी मेरा for example I am sitting with you और मेरा जो मोबाइल आपके यहाँ पे थोड़ा डाउन में आ रहा है, ओके, अभी मैं यहाँ पे कंटिन्यूसली देख रहा हूँ तो थोड़ा मेरे नेक में यहाँ पे प्रेशर आ रहा है सर, ओके, मसल पेन में या थोड़ा मैं मुझे एक्सरसाइज करके फिर मैं उसको पहले से थोड़ा एक्सरसाइज करके उनके बॉडी की और जैसे आपने बताया एक वीडियो में थोड़ा एक्सरसाइज भी हमें थोड़ा बिफोर the कोई भी हम लोग जैसे अप्लाई करेंगे, डीप टिश्यू होगा या स्पा थेरेपी हो या स्वीडिश मसाज में, तो पहले उनको थोड़ा सा रिलीफ मतलब करना है बॉडी को, then we have to use the therapy, मतलब डीप टिश्यू तो करना ही हमें, ओके, जो भी मसल्स उनके रिलैक्स पेन हो रहा है वहाँ पे मेन टारगेट हमारा फोकस वहाँ पे होगा।
exactly.
तो और उसके लिए अप्लाई कौन सा ऑयल परफेक्ट होगा, क्योंकि हर तरह के जैसे अरोमा में हमें इसेंशियल ऑयल मिक्स करना होता है because of जो साइकोलॉजिकल इशू है वो दूर करने के लिए। लेकिन अभी आपका बॉडी पेन के ऊपर ये है फोकस है, तो हमें बॉडी पेन के लिए जो भी ऑयल से लेके उनके जो टारगेट एरिया है उनको क्लियर हम लोग डीप टिश्यू मसाज से ही कर सकते हैं।
ओके, तो now see this. चलो, thank you so much for sharing and you are making a right point as well. But इसमें थोड़ा सा मैं ऐड करता हूँ, आपने उसके ऊपर थोड़ा सा शुरुआत किया था, जैसे कि आपने बोला knee pain, joint pain, you know, elbow pain, shoulder pain, कब नेक पेन, लंबर पेन, तो काफी सारे पेन है बॉडी में जो होते हैं।
Yes sir, correct,
और ये जितने भी मैंने नाम लिए, जो ये सारे के सारे बोन पेन है,
Bone pain.
okay okay, correct,
not the muscle pain. Got it? तो we are only talking about the muscle pain. अब मसल पेन किन लोगों को होता है? स्पेशली वो लोग जो स्पोर्ट्स में ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं,
okay okay,
जैसे कि मैराथन रनर। अब उनके कहाँ पेन होगा? लेग्स में, यानी कि काफ मसल में।
Correct?
Correct correct.
Marathon runner, gym में जाने वाले, अगर आज बाइसेप्स किया है तो बाइसेप्स में पेन होगा, ट्राइसेप्स किया है तो ट्राइसेप्स में पेन होगा, बैक मारा है तो बैक में पेन होगा। Are you getting Lokesh?
Yes
समझ पा रहे हो? तो आपको अपने इन एरियाज को स्पेसिफाई करना है, like master of, you can say master of calf muscle pain reliever, right?
yes
Gym people, और maybe you can highlight the profession कि my customers are cricketer, footballer, hockey player, swimmer, runner, marathon runner. Are you getting it? And I treat their body pain, their muscular pain using my spa therapy. Client को नहीं मालूम कि वो डीप टिश्यू मसाज क्या होता है, बट क्लाइंट को ये मालूम है कि मेरा ये पेन है और आपको ये मालूम है कि ये पेन इससे जाने वाला है डीप टिश्यू मसाज से। तो पॉइंट here is कि आपके पास ये सारे प्रोफेशन के लोग आने शुरू हो जाते हैं। Are you getting it what I'm trying to say?
Yes, correct correct.
Correct? All right. So chaliye, let's have a good round of applause for all of you. I think we are in the end of the session.
Thank you sir.
And my last 2 minutes are left. So we are going to talk about something very important now. तो अभी सर्टिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। तो अगले 10-15 मिनट में आप सबका सर्टिफिकेशन इशू हो जाएगा। और अभी आपको 2-3 चीजें ध्यान रखनी है कि जब भी सर्टिफिकेट जाता है ना, तो आपको टेलीग्राम का जो हमारा स्टूडेंट वाला ग्रुप है उसमें मैसेज भी आ जाएगा। लेकिन हम एक मिस्टेक क्या करते हैं, अरे यार सर्टिफिकेट आ गया बाद में डाउनलोड करेंगे। Don't do that. उससे क्या होगा, इमीडिएटली आप डाउनलोड कर लो अपने मेल में जाके, डाउनलोड कर लो, प्रिंट करवा लो और लगा भी दो फ्रेम बना के। उसके पीछे वजह क्या है, कई बार क्या होता है कि बाद में वो डाउनलोड नहीं होता, लिंक एक्सपायर हो जाता है। तो it increases your work, it increases our work. तो बेटर है कीप it simple, उसी टाइम पे आप डाउनलोड कर लीजिए और क्लियर कर लीजिए। सही है? तो इससे क्या फटाफट काम
Yes yes
Yes yes.
हो जाता है। और दूसरा जो शेड्यूल है स्पा थेरेपी की ट्रेनिंग का, ऑफलाइन ट्रेनिंग का, वो अभी वापस आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा थोड़ी देर के बाद, और उसके अकॉर्डिंगली आप अपना बैच चूज कर सकते हैं और आ सकते हैं। एंड लोकेश के अगर आप 13 की बजाय 14 को आ रहे हैं, बट आप वो फॉर्म को फिल करना ना भूले।
14 कर। ओके सर, अभी करता।
जो फॉर्म है ऑलरेडी भेजा हुआ है टेलीग्राम ग्रुप में, आप उसको प्लीज चेक करिएगा।
Okay sir, okay sir, okay sir.
Alright, okay, चलिए, thank you so much. Anybody any question? Yes,
sir, जो प्रैक्टिकल है वो एवरी सेकंड मंडे से स्टार्ट होता है, every month of
हाँ, every month second Monday.
Second Monday, ओके।
हाँ,
तो can I suppose join? अभी मैं एक एक छुट्टी लूंगा मैं, फॉर एग्जांपल फर्स्ट डे आज 13 को मैंने ली हॉलीडे स्कूल में और मैं आपके यहाँ पे प्रैक्टिकल ज्वाइन किया, फिर जो नेक्स्ट मंथ में दो दो छुट्टी लूंगा, ऐसे ऐसे थर्ड सेकंड सेशन कंप्लीट कर सकता हूँ, मतलब it is possible? और मेरे लिए बेटर है क्या? क्या आपका क्या सजेशन है सर?
नहीं बेटर तो है खैर, ऐसा नहीं है कि at least you are utilising time, but अगर एक साथ कर लेते हैं तो ज्यादा अच्छा है।
अच्छा, okay okay okay
हाँ, तो वो ज्यादा बेटर है। But again I will leave that up to you, choice is yours.
okay okay,
हाँ, तो वो आपको डिसाइड करिएगा। लेकिन अगर देखिए कुछ भी डिसीजन ले रहे हैं तो आपको फॉर्म तो फिलअप करना ही है। तो एक बार आपने फॉर्म फिलअप कर दिया तो
yes yes.
Yes yes sir.
हमें सारा आइडिया मिल जाता है कौन से बैच में आने वाले हैं।
Yes sir. Yes sir.
All right,
Yes sir.
तो मैं अभी ये बैच सपोज नहीं ज्वाइन करूंगा तो मुझे फॉर्म नहीं फिल करना
चलिए, thank you so. नहीं, उसमें नेक्स्ट मंथ का ऑप्शन है, form में ऑप्शन है।
है ना? Okay okay okay
Yes.
हाँ, ऑप्शन है, वो इसीलिए दिया हुआ है ऑप्शन ताकि आपका मेंटल प्रिपरेशन हो जाए।
okay okay
यार ये महीना नहीं, अगले महीने और उसके अगले महीने का भी ऑप्शन है, तो तीनों में से आप Choose कर सकते हैं।
okay, thank you very much sir. Okay okay,
Alright,
Okay sir.
yes yes sir, got it.
तो चलिए, let's have a good round of applause for all of you and congratulations, now you have become a professional spa therapist.
Thank you sir.
At least online तो हो ही गए हैं, अब ऑफलाइन में
<laughs>
Thank you so much sir.
मिलेंगे। Alright,
Yes yes, thank you very much sir.
Thank you so much.
Thank you.
चलिए, bye bye, good night.
Thank you sir. Thank you.
Yes, good day, take care, bye all of you, take care.
Yes, good bye, bye bye.
Bye bye.
Sir, can we leave the meeting?
Yes yes please,
Okay sir.
Okay, thank you.
yes sure, yeah welcome.
Thank you sir. Bye sir.